नमस्कार दोस्तो इस Study with Happiness में आप सभी का स्वागत है और दोस्तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश विधान सभा भरती की तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो पसंद आए तो अंत में लाइक भी कर सकते हैं दोस्तो कल वीडियो बनागर आप लोग को बताया था कि उत्तर प्रदेश विधान सभा में भरती आ रही है और शौट विज्यापन भी दिखाया था डिटेल विज्यापन कल जारी होगा और उसी वीडियो में काफी कमेंट आये थे तो उन मेंसे मैंने कुछ कमे कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो सीधे मुझसे फोन पर भी बात कर सकते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बताया गया है तो दोस्तों पहला कमेंट है उत्करश प्रताब जी का यह पूछ रहे हैं आरू के लिए टाइपिंग टेस्ट होता है क्या दोस्तों आरू के लिए टाइपिंग टेस्ट नहीं होता आरू के लिए सिर्फ टाइपिंग टेस्ट होता है इलाबाद हाई कोट आरू वाले में ठीक है चाहें फिर वह उत्तर प्रदेश आप देखेंगे सची वाले की भरती हो उसमें भी आरू के लिए टेस्ट नहीं है टाइपिंग और व बना देंगे जैसी कोई सूचना मिलेगी ठीक है अगला जो कमेंट है वो है पृति कुमारी जी कह रही है कि इसमें तो सीटे फिक्स नहीं है पहले से बस ये बताइए देखिए पृति जी ऐसी कोई जानकारी मेरे पास नहीं है और देखिए जब भी आप कोई फॉर्म डालते हैं तो पूरा सोच समझ के डालिए जैसा भी आपको लगता है आप से डिसिजिए क्योंकि कई बार लोग ये भी कहते हैं कि हमने आपके चक्कर में आकर एक हजार रुपे का फॉर्म डाल दिया और बाद में हमारा सेलेक्शन नहीं हुआ तो इसलिए जो है आप अपने पू चाहर के आर्ष हैं यूपी पीजिए वाला रू होता है या फिर पावर किस aroundा दे मि दिश्वें अगर अगर आप यह तक्रेड़ के लिभी करें तो मैंने समझा है सभी को तो इसमें आपको सची वाले वाला जो आरो है उसकी पावर थोड़ी सी आपको ज्यादा मिलेगी इसलिए आपने दिखा होगा कि उस वाले एक्जाम को पास करना भी इतना आसान नहीं होता क्योंकि उसमें अब्जेक्टिव के साथ में डिस्क्रिप्ट अच्छा यह वाला मुझे लगता है स्लाइट दुबारा से रिपीट हो गई है यहां पर चांदनी कुमारी जी कहती है कि आरो की प्रिप्रेशन कैसे करें कुछ बताएं देखिए मैंने आप लोगों को बता है कि जो भी सिलिबस जारी होगा कल ही आपको सूचना मिल हैं जो आपके सबसे कमजोर हैं उन पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए मैं यह कह रहा हूं कि उसमें आप एवरेज तक आ जाईए और जो बाकी आपके स्ट्रॉंग है उन्हें रिवाइस करके और स्ट्रॉंग कर लीजिए ठीक है यही तरीका है बाकी अंकिता कहती हैं कि डिस सब्सक्राइब कर देखते हैं यहां पर राजुपाद्या जी कहते हैं कि धन्यवाद जानकारी के लिए हां बिल्कुल देखिए जब भी नई भरती आती है एक नय जोश तो आता ही है और बस यह धियान रखना है कि भरती आए ना आए आप लोगों का करतवे हैं पढ़ाई करना और उसमें लगे रहिए और इमानदारी से कीजिए बस syllabus पर वीडियो बना देंगे APS की वेकेंसी है क्या नहीं है दोस्तों अभी अगर हम बात करें इसमें तो ROE ROE की वेकेंसी के साथ में अत्रिक्त वेकेंसी भी जो है आपको इसमें जो कल विग्यापन आएगा उसमें देखने को मिल सकती है ठीक है तो कल ही ये चीज़े क्लियर हो जाएंगी कि उसके साथ में कौन-कौन सी वेकेंसी है तो मुझे लगता है कि आप लोग के जो खया गई हैं तो आप कमेंड सेक्शन में लिख सकते हैं कल डेटेल वीडियो शाम को मैं आप में लोग के जारी करूँगा और यदि आप किसी एक्जाम से रिलेटेट केरियर गाइडेंस चाहते हैं तो आप फोन कर सकते हैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन में बताय गया है इसके साथ में दोस्तों जो हमने अभी तक समानने ग्यान के मौक टेस्ट कराये थे, खासकर आरो ए आरो की परिक्षा को ध्यान में रखते हुए, तो आप उनका भी लाव उठा सकते हैं, सब्जेक्ट वाइज आपको मिल जाएंगे, हिस्ट्री, जोग्रफी, पॉलिटी, यूपी, स्पेशल, डिस्क्रिप्शन में सभी जानकारिया हैं, धन्यवाद दोस्तों, जय हिन, जय भारत,